हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम लेकर आए हैं 15 बहुत ही कमाल के kichan tips, जो कि आज से पहले आपको पता नहीं होगा। तो बिना देर किए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन टिप्स में देखेंगे, दही वाली ग्रेवी की सब्जियों में नमक उबाल आने के बाद डालें, इससे दही फटेगी नहीं। साथ ही ग्रेवी को मध्यम आंच पे पकाएं, इससे ग्रेवी भी स्वादिष्ट बनेगी। और नंबर टू टिप्स में देखेंगे, करी पत्तों को धोकर साफ कर लीजिए, फिर थोड़ा तेल में फ्राई करके रख दें। किसी एयर टाइट डिब्बे में जब तड़का देना हो वो बस डाल दें और स्टोर करें। और थ्री नंबर टिप में देखेंगे, दाल और चावल को धोते वक्त उसका पानी एक बर्तन में रख लें और इस पानी को अपने घर में लगे करी पत्ते से के पौधों में डालें। करी पत्ते की खुशबू बढ़ जा जाएगी। साथ ही आलू उबालते वक्त इसका पानी न फेंकें, इसमें पोषक तत्व होते हैं, इसका पानी आप पौधों में डाल सकते हैं। और फोर नंबर टिप में देखेंगे, वैसे तो चॉपिंग बोर्ड की सफाई नियमित ज़रूरी हो, हो सफाई ज़रूरी होती है, लेकिन बरसात में इसकी सफाई और अधिक ज़रूरी हो जाती है। ऐसे मौसम में चॉपिंग बोर्ड की नींबू और बेकिंग सोडा के साथ साफ करें करें ताकि उसमें मौजूद सभी कीटाणु निकल जाएं। और फाइव नंबर टिप में देखेंगे, हाथ से केरोसिन की महक दूर करने के लिए उन्हें दही रगड़कर दही लगाकर रगड़ने के बाद पानी से धोएं तो अच्छे से साफ हो जाएगा। और सिक्स नंबर टिप में देखेंगे, चींटियों से निजात पाने के लिए ट्यूबलाइट के पास दो तीन प्याज की गांठें लटका दें, इससे चींटियां दूर भागती हैं। और सेवन नंबर टिप में देखेंगे, हमेशा साग सब्जियों सब्जियों और फलों का उपयोग करते समय उसके एक छिलके को बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन वास्तव में वे छिलके बेकार नहीं, उपयोगी भी हो होते हैं। इन छिलकों में कई चमत्कारी गुण छिपे होते हैं। छिलका कई रोगों को दूर करता है। और एट नंबर टिप में देखेंगे, तंदूरी चपाती को नरम बनाने के लिए आटा लगाते समय उसमें थोड़ा दही मिला लें दें और गुनगुने पानी से आटा लगाएं। तंदूरी चपाती सॉफ्ट और क्रिस्पी बनेगी। और नाइन नंबर टिप में देखेंगे, दाल के चीले बनाते समय घोल में दो बड़े चम्मच चावल का आटा मिला लें, चीले खस्ते और क्रिस्पी बनेंगे। और टेन नंबर टिप में देखेंगे, इडली डोसे का मिक्स खट्टा हो गया हो तो इसमें नारियल का दूध मिला लें, खट्टापन निकल जाएगा। और इलेवन नंबर टिप में देखेंगे, पनीर बनाने के बाद बचे हुए पानी से आटा लगाने से तंदूरी चपाती नरम बनती है। और नेक्स्ट टिप इलेवन नंबर टिप में देखेंगे, जल्दबाजी में अगर कुकर में बिरयानी या पुलाव बनाना पड़ता है तो कई बार चावल स्टिकी हो जाते हैं। चावल के स्टिकीनेस कम करने के लिए कुकर का ढक्कन बंद करने से पहले उसमें दो चम्मच नींबू का रस मिला दें। ये चावलों को चिपकने नहीं देगा और पुलाव खिले खिले बनेंगे। और ट्वेल्व नंबर टिप में देखेंगे, आटा गूंथने के बाद यदि फ्रिज में रख दिया जाए तो कड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से रोटियां कड़ी और काली बनती हैं। आटा गूंथते समय पानी की जगह दूध का प्रयोग करने से आटा फ्रिज में रखने के बावजूद नरम बना रहेगा और रोटियां काली नहीं पड़ेंगी। और थर्टीन नंबर टिप में देखेंगे, पूरियों को खस्ता और कुरकुरी बनाना बनानी है तो आटे गूंथते समय दो चम्मच सूजी मिलाएं, इससे पूड़ियाँ कुरकुरी बनेंगी और खाने में स्वाद भी अच्छा लगेगा। और फोर्टीन नंबर टिप में देखेंगे, मसालेदार खाना बनाना हो तो लहसुन, प्याज, टमाटर की ग्रेवी तो बनानी ही पड़ती है, लेकिन कई बार हम ग्रेवी के लिए मसाला नहीं पीसते हैं और सब्ज़ी टेस्टी नहीं बनती है। झटपट कुकिंग के लिए पहले से ही प्याज, टमाटर, लहसुन और अदरक को पीस लें, फिर इसको तेल में भूनकर एयर टाइट टिफिन में पैक करके दो हफ्तों के लिए फ्रिज में रख लें। टेस्टी ग्रेवी बनाने में इसका प्रयोग कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी सब्जी भी बनेगी फ्रेंड्स। और फिफ्टीन नंबर टिप में देखेंगे, पकौड़े का बैटर बनाते समय उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिलाएं, पकौड़े ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और टेस्टी भी लगेंगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि ये टिप्स आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर कर लीजिए ताकि जो भी हमारा न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thanks for watching my video. Bye bye, take care.